हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे कि For loop. सबसे पहले हम लोग For loop को स्टार्ट करेंगे, जो कि हमारा For loop, वाइल loop और do while loop एक ही वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए थे। लेकिन आज हम लोग सबसे पहले For loop को समझेंगे, उसके प्रोग्राम समझेंगे, फिर उसके एग्जाम्पल्स और फ्लो चार्ट के साथ हम लोग उसको समझेंगे। तो अगर वीडियो पर ना तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो रहेगा c_language के लिए। हम लोग आज लोग For loop समझेंगे। तो चलिए समझते हैं For loop होता क्या है, सिंटैक्स, फ्लो चार्ट और एक प्रैक्टिकल के साथ प्रोग्राम भी हम लोग देखेंगे। तो for loop execute the statements of program several time respectively until a given condition returns false. आप यहाँ से इसको सबसे पहले सिंटैक्स से समझिए। सिंटैक्स आपके लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सिंटैक्स के थ्रू आप लोग समझेंगे और अच्छे समझ में आएगा। अगर कोई भी सिंटैक्स में इनिशियलाइजेशन, कंडीशन, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट पहले ही आता होगा, वो For loop में ही इंक्लूड हो जाता होगा और बाद में वो करली ब्रैकेट के अंदर कोड एग्जीक्यूट होता होगा, तो समझ लीजिए आप लोग का वो For loop है। For loop में आपको सबसे पहले इनिशियलाइजेशन, कोई भी नंबर को कहाँ से शुरू करना है वहाँ से पहले आप लोगों को इनिशियलाइज करना है, फिर उसमें आपको कंडीशन देना है कि कंडीशन में कहाँ तक ख़त्म करना है, कहाँ से कहाँ तक, और फिर उसको इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, यानी आप कोई भी मान लीजिए आप आई लिए हैं, इंट आई करके एक नाम आप वेरिएबल बना लिए हैं मान लीजिए, इसमें आप अगर इनिशियलाइजेशन करना चाहते हैं, यहाँ से मान लीजिए हम रफ में बता रहे हैं, अगर आप आई इक्वल्स टू जीरो से अगर आप स्टार्ट करते हैं तो इसको हम लोग इनिशियलाइजेशन कहते हैं। अगर आई आई और less than equals to five तक अगर ले जाना चाहते हैं तो इसको हम लोग कंडीशन कहते हैं, इसमें कंडीशन हम रखे हैं। और इसको जीरो से पाँच तक बढ़ाने के लिए आप जीरो प्लस प्लस वन करेंगे। आप यहाँ से देख लीजिए आई प्लस प्लस, इसको आप लोग इंक्रीमेंट कहेंगे, ताकि ये जीरो से स्टार्ट हो और पाँच तक ख़त्म हो जाए, वो प्लस प्लस होता रहे, इसलिए हम लोग आई प्लस प्लस यानी इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट करते हैं। अगर आपको इसके बाद ले जाना है यानी माइनस फाइव तक, तो यहाँ पे आई माइनस माइनस लिख देंगे। तो ये रहा मेरा कंडीशन, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट, ये फ्लो चार्ट के थ्रू है। तो वहीं पे मेरा बता रहा है for loop execute the statements of program several time, वो सर्वल टाइम तक वो हमारा loop में प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता रहता है, respectively until given condition return false. जब तक वो फॉल्स ना हो जाए तब तक वो मेरा loop यहाँ पे चलता ही रहेगा। इनिशियलाइजेशन, कंडीशन, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ये मेरा loop में ये चलता ही रहेगा और ये बाद में हम कोड एग्जीक्यूट करेंगे। इसमें जो भी हमको स्टेटमेंट्स रखना रहता है वो हम लोग स्टेटमेंट्स उसको रखते हैं। तो सबसे पहले आप इसको समझ लीजिए, ये मेरा एक सिंटैक्स है, सॉरी ये मेरा एक फ्लो चार्ट है। हम फ्लो चार्ट आपके लिए बना कर लेके आए हैं। तो फ्लो चार्ट में आपको सबसे पहले यहाँ पे देखिए स्टार्ट किए हैं। स्टार्ट के बाद इनिशियलाइजेशन किए हैं, जैसे आप यहाँ से इसको देख सकते हैं हम लोग इनिशियलाइजेशन, इनिशियलाइजेशन किए हैं। स्टार्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इनिशियलाइजेशन यानी कोई भी नंबर आपको देना है। इनिशियलाइजेशन मतलब आई कहाँ से जीरो करना चाहते हैं, कहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं, जीरो या एक से आप स्टार्ट कर सकते हैं, इसमें से आप कोई भी, ठीक, मतलब आप दो से भी स्टार्ट कर सकते हैं, तीन से स्टार्ट भी कर सकते हैं, कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसको हम लोग इनिशियलाइजेशन कहते हैं। अगर हम लोग स्टार्ट करने की प्रक्रिया कर रहे हैं तो उसको हम लोग इनिशियलाइजेशन कहेंगे। तो इनिशियलाइजेशन हो गया यहाँ पे। फिर हम कंडीशन चेक करेंगे। कंडीशन में क्या हम लोग चेक करेंगे कि वो मेरा कहाँ तक ले जाना है। तो इसमें यही लिखा है चेक टेस्ट कंडीशन। यहीं पे मेरा प्रोग्राम में दिया है कि यहाँ पे हम लोग कंडीशन चेक करेंगे सिंटैक्स में, तो ये मेरा कंडीशन यहाँ पे चेक हो जाएगा। अब मेरा आता है ब्लॉक ऑफ स्टेटमेंट्स। इसमें हम लोग स्टेटमेंट्स कंडीशन के बाद हम लोग देंगे, अगर ये ट्रू हुआ तो, तो देखिए यहाँ पे हम लोग स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। स्टेटमेंट्स अगर ये ट्रू हुआ तो यहाँ पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होगा, अगर ये फॉल्स हुआ तो डायरेक्ट यहाँ पे मेरा ये आकर ये स्टॉप हो जाएगा। यहाँ पर यहाँ से आते हुए ये मेरा डायरेक्ट स्टॉप हो जाएगा। यहाँ पे ये रहा सिंटैक्स। तो आप लोग यहाँ से इसको फ्लो चार्ट को भी समझ गए, सिंटैक्स को भी। हम लोग, हम लोग प्रोग्राम प्रैक्टिकली करके देखेंगे और उसका ड्राई रन भी हम लोग समझेंगे।
तो चलिए हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं प्रैक्टिकल में क्या है। तो एक बार हम रन कर कर दिखाते हैं, उसके पहले हम आपको ये साबित करके दिखा दें कि ये रन हो रहा है या नहीं। तो उसके बाद हम लोग एक बार और प्रैक्टिकल करेंगे। इसमें हम लोग अपने मन से टाइप करेंगे, ये हम लोग लिख के लेके आए हैं, जो कि ये पहले रन हो रहा है या नहीं आप लोग पहले देख लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग एक ये बना है इंक्लूड और इंट मेन, या कंडीशन रख दी, यहाँ पे स्टेटमेंट्स रख दिए, जो कि ये मेरा सिंटैक्स के ही फॉर्मेट पे ही है। तो इतना सबसे पहले हम लोग अभी करके देखेंगे, लेकिन हम लोग रन पहले करके देख ले क्या ये नंबर प्रिंट होकर आ रहा है या नहीं। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे प्रिंट होकर आ गया वन टू थ्री फोर। यहाँ पे इसको देख सकते हैं one two three four five six seven eight nine ten. ये देखिए हंड्रेड तक ये प्रिंट होकर चला आया। ये रहा था मेरा प्रोग्राम, ये हंड्रेड तक प्रिंट होकर आ गया था। तो एक बार और हम लोग रन करते हैं। तो एक बार और देखिए यहाँ पे रन हो गया है, हंड्रेड तक ये है, ninety nine, ninety eight, ninety seven, और यहाँ पे ये क्या है ये 18, यहाँ पे देखिए ये 1 से स्टार्ट हुआ है, ठीक, ये 1 से स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे देखिए ये 100 तक आकर ख़त्म हो गया है। तो चलिए हम लोग इसको कोड को लिखते हैं हम लोग खुद एक बार अपने मन से। तो कंट्रोल शिफ्ट एन और फिर हम लोग कंट्रोल एस नाम से इसको सेव करेंगे। इसको हम लोग one two hundred, one two hundred नाम का एक प्रिंट हम लोग करेंगे और यहाँ पे डॉट सी, क्योंकि ये मेरा डॉट सी ये एक्सटेंशन है c_language का, इसमें हम लोग सेव करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले इंक्लूड लिखेंगे, hashtag include, include studio, studio dot H, studio dot H. फिर हम लोग यहाँ पे एक मेन फाइल बनाएंगे, इंट मेन, मेन यहाँ पे हम लोग घर का द्वार बना दिए, इसको हम लोग इंट मेन कर। तो चलिए हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं प्रैक्टिकल में क्या है। तो एक बार हम रन करके दिखाते हैं, उसके पहले हम आपको ये साबित करके दिखा दें कि ये रन हो रहा है या नहीं। तो उसके बाद हम लोग एक बार और प्रैक्टिकल करेंगे, इसमें हम लोग अपने मन से टाइप करेंगे, ये हम लोग लिख के लेके आए हैं, जो कि ये पहले रन हो रहा है या नहीं आप लोग पहले देख लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग एक ये बना है इंक्लूड और इंट मेन, या कंडीशन रख दी, यहाँ पे स्टेटमेंट्स रख दिए, जो कि ये मेरा सिंटैक्स के ही फॉर्मेट पे ही है। तो इतना सबसे पहले हम लोग अभी करके देखेंगे, लेकिन हम लोग रन पहले करके देख ले क्या ये नंबर प्रिंट होकर आ रहा है या नहीं। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे प्रिंट होकर आ गया 1 2 3 4, यहाँ पे इसको देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये देखिए 100 तक ये प्रिंट होकर चला आया। ये रहा था मेरा प्रोग्राम, ये 100 तक प्रिंट होकर आ गया था। तो एक बार और हम लोग रन करते हैं, तो एक बार और देखिए यहाँ पे रन हो गया है। 100 तक ये है, 99, 98, 97, और यहाँ पे ये क्या है, ये 18, यहाँ पे देखिए ये 1 से स्टार्ट हुआ है, ठीक, ये 1 से स्टार्ट हुआ है, यहाँ पे देखिए ये 100 तक आकर ख़त्म हो गया है। तो चलिए हम लोग इसको कोड को लिखते हैं हम लोग खुद एक बार अपने मन से। तो कंट्रोल शिफ्ट एन और फिर हम लोग कंट्रोल एस नाम से इसको सेव करेंगे। इसको हम लोग one two hundred, one two hundred नाम का एक प्रिंट हम लोग करेंगे और यहाँ पे डॉट सी, क्योंकि ये मेरा डॉट सी ये एक्सटेंशन है c_language का, इसमें हम लोग सेव करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले इंक्लूड लिखेंगे, hashtag include, include studio, studio dot H stdio dot H. फिर हम लोग यहाँ पे एक मेन फाइल बनाएंगे, इंट मेन मेन यहाँ पे हम लोग घर का द्वार बना दिए, इसको हम लोग इंट मेन कर। तो चलिए हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं प्रैक्टिकल में क्या है। तो एक बार हम रन करके दिखाते हैं, उसके पहले हम आपको ये साबित करके दिखा दें कि ये रन हो रहा है या नहीं। तो उसके बाद हम लोग एक बार और प्रैक्टिकल करेंगे, इसमें हम लोग अपने मन से टाइप करेंगे, ये हम लोग लिख के लेके आए हैं, जो कि ये पहले रन हो रहा है या नहीं आप लोग पहले देख लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग एक ये बना है इंक्लूड और इंट मेन, या कंडीशन रख दी, यहाँ पे स्टेटमेंट्स रख दिए, जो कि ये मेरा सिंटैक्स के ही फॉर्मेट पे ही है। तो इतना सबसे पहले हम लोग अभी करके देखेंगे, लेकिन हम लोग रन पहले करके देख ले क्या ये नंबर प्रिंट होकर आ रहा है या नहीं। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे प्रिंट होकर आ गया वन टू थ्री फोर, यहाँ पे इसको देख सकते हैं one two three four five six seven eight nine ten. ये देखिए हंड्रेड तक ये प्रिंट होकर चला आया। ये रहा था मेरा प्रोग्राम, ये हंड्रेड तक प्रिंट होकर आ गया था। तो एक बार और हम लोग रन करते हैं, तो एक बार और देखिए यहाँ पे रन हो गया है। हंड्रेड तक ये है, ninety nine, ninety eight, ninety seven, और यहाँ पे ये क्या है, ये एटीन, यहाँ पे देखिए ये वन से स्टार्ट हुआ है, ठीक, ये वन से स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे देखिए ये हंड्रेड तक आकर ख़त्म हो गया है। तो चलिए हम लोग इसको कोड को लिखते हैं हम लोग खुद एक बार अपने मन से। तो कंट्रोल शिफ्ट एन और फिर हम लोग कंट्रोल एस नाम से इसको सेव करेंगे। इसको हम लोग one two hundred, one two hundred नाम का एक प्रिंट हम लोग करेंगे और यहाँ पे डॉट सी, क्योंकि ये मेरा डॉट सी ये एक्सटेंशन है c_language का, इसमें हम लोग सेव करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले इंक्लूड लिखेंगे, hashtag include, include stdio, stdio dot H, stdio dot H. फिर हम लोग यहाँ पे एक मेन फाइल बनाएंगे, इंट मेन मेन यहाँ पे हम लोग घर का द्वार बना दिए, इसको हम लोग इंट मेन कर। तो चलिए हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं प्रैक्टिकल में क्या है। तो एक बार हम रन करके दिखाते हैं, उसके पहले हम आपको ये साबित करके दिखा दें कि ये रन हो रहा है या नहीं। तो उसके बाद हम लोग एक बार और प्रैक्टिकल करेंगे, इसमें हम लोग अपने मन से टाइप करेंगे, ये हम लोग लिख के लेके आए हैं, जो कि ये पहले रन हो रहा है या नहीं आप लोग पहले देख लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग एक ये बना है इंक्लूड और इंट मेन, या कंडीशन रख दी, यहाँ पे स्टेटमेंट्स रख दिए, जो कि ये मेरा सिंटैक्स के ही फॉर्मेट पे ही है। तो इतना सबसे पहले हम लोग अभी करके देखेंगे, लेकिन हम लोग रन पहले करके देख ले क्या ये नंबर प्रिंट होकर आ रहा है या नहीं। तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे प्रिंट होकर आ गया वन टू थ्री फोर, यहाँ पे इसको देख सकते हैं one two three four five.
आप लोग यहाँ से इसको ड्राई रन आप इसको समझ सकते हैं, जो कि हम प्रैक्टिकल में देखे थे। तो ड्राई रन में क्या है, एक से सौ तक हम लोग नंबर प्रिंट किए हैं, कैसे प्रिंट किए हैं, तो यही था। तो मेरा कंडीशन For loop में ये इनिशियलाइजेशन हम लोग स्टार्ट एक से किए थे और ये हंड्रेड तक हम लोग ले गए थे। तो ये रहा मेरा इनिशियलाइजेशन के लिए। तो इसमें हम लोग For loop में समझते हैं क्या होता है। ये हम लोग इंट नाम का एक वेरिएबल बना है, इंट इंट आई नाम का हम लोग एक वेरिएबल बना है। यहाँ पे भी हम लोग इंट आई करके यहाँ पे हम लोग बना सकते थे, इंट आई करके, इंट आई करके यहाँ पे एक लोग हम लोग वेरिएबल बना सकते थे। लेकिन जब हम लोग यहाँ पे हम बना लेंगे वेरिएबल तो हमको यहाँ पर बनाने की ज़रूरत नहीं थी। आप यहाँ पे बनाएंगे तो यहाँ पे नहीं बनाएंगे, और अगर यहाँ पे बना दिए हैं तो पहले आप लोग आई की वैल्यू, सॉरी आई का नाम की वेरिएबल बनाएंगे नहीं। तो यहाँ पे हम लोग इनिशियलाइजेशन करेंगे, जो कि मेरा कंडीशन में पहले ही था, initialization condition increment decrement, increment decrement. तो हम लोग इसमें इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट कर रहे थे। तो हम लोग स्टार्ट कहाँ से करना था, इनिशियलाइजेशन का मतलब ही होता है जहाँ से आप लोग स्टार्ट करना चाहेंगे वहीं से स्टार्ट होगा। तो हम लोग आई से स्टार्ट करते थे, तो I equals to one, one से हम लोग स्टार्ट करते थे और ये आई जब तक बड़ा ना हो जाए और बराबर ना हो जाए आई से, ये सौ तक, ये जब तक सौ तक बराबर ना हो जाए ये जाता रहेगा, तब तक ये कंडीशन मेरा चलता ही रहेगा और ये इंक्रीमेंट होता ही रहेगा। तो यहाँ पे आई, फिर I, I equal to I, फिर यहाँ पे एक जुड़ जाएगा। देखिए आई में एक जुड़ रहा है, या आप आई प्लस वन यहाँ पे आप लिख सकते हैं, तब भी ये मेरा काम करेगा। इसके जगह पर आई प्लस वन लिखेंगे तो आई प्लस मान लीजिए वन ही है, तो आई प्लस वन जोड़ेंगे तो यह मेरा टू हो जाएगा। तो देखिए जब तक ऐसे चलता रहेगा, फिर आप एक बार और ड्राई रन कीजिए, फिर यहाँ पे आई टू हो गया, आई की वैल्यू टू हो गया, फिर इसमें आप आई ये है, फिर यहाँ पे प्लस लिखेंगे, प्लस वन प्लस वन, तो यहाँ पे मेरा ये आई की वैल्यू तीन हो जाएगी। फिर आप लिखेंगे क्या, फिर आप यहाँ पे ऐसे लिखेंगे आई की वैल्यू तीन हो गई, ये आई की वैल्यू तीन हो गई। फिर यहाँ पे ड्राई रन में देखिए आई प्लस वन, तो यहाँ पे फोर हो गया। ऐसे ही करते करते ये four five six seven eight nine ten यह हंड्रेड तक चला जाएगा और ये मेरा नंबर प्रिंट हो जाएगा। एक दो तीन चार ऐसे ऐसे कर कर करते करते ये हंड्रेड तक प्रिंट हो जाएगा। तो यही में मेरा कंडीशन में यही रहेगा, I less than equals to hundred. ठीक, ये रहा मेरा ड्राई रन, आप यहाँ से इसको समझ सकते हैं। तो वीडियो कैसा रहा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना, थैंक यू.